स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम एक इम्पोर्टेंट पंचायती राज जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसके बारे में जानने वाले हैं, कौन से आर्टिकल के तहत आता है और इसी के अंदर एक पेसा अधिनियम जो है वो सुर्खियों में है, इसके बारे में भी जानेंगे क्यों सुर्खियों में है, क्या रीजन है, क्या होता है इसका मतलब, सारी चीजें हम जानने वाले हैं। पैसा मतलब ये रुपयों वाला पैसा नहीं है, पंचायती राज के अंदर एक अधिनियम है उसका नाम पैसा है। अ, पैसा तो उसकी शॉर्ट फॉर्म है पी ई एस ए, पैसा ये है। अभी इसके बारे में बात करेंगे, इसकी फुल फॉर्म के बारे में बात करेंगे। सुर्खियों में क्यों है? क्योंकि छत्तीसगढ़ सरकार ने जो वहाँ के जो कांग्रेस, कांग्रेसी सरकार है, वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, और वहाँ पर पंचायती राज जो मंत्री हैं सिंहदेव, सिंहदेव की जी, जी के द्वारा एक प्रयास किया गया है। प्रयास ये किया गया है कि वो जनजातीय क्षेत्र के अंदर पेसा अधिनियम लगाएँ। जनजातीय क्षेत्र के अंदर का क्या मतलब है? देखो पहले तो पैसा की जो फुल फॉर्म है वो समझ लो। पंचायत, पी का मतलब होता है पंचायत और ई का मतलब होता है एक्सटेंशन, पंचायत एक्सटेंशन। अब to the panchayat extension to the S का मतलब होता है स्केड्यूल्ड, अरे यार एल लिखना था, स्केड्यूल्ड, और ए का मतलब होता है area. Panchayat extension to the scheduled area, यहां पर लिखा भी हुआ अगर आपको समझ में ना आए तो panchayat extension to the scheduled area. तो ये जो चीज है इसकी फुल फॉर्म ये है। इसका मतलब है कि पंचायत का एक्सटेंशन, यानी पंचायत का एक्सटेंशन किया जाए कहां पर, जनजातीय क्षेत्र के अंदर। अभी क्या एक्सटेंशन होता है, क्या मतलब होता है, थोड़ा सा अपने आप को संभाल कर रखो, जो दिमाग में घोड़े दौड़ रहे हैं उनको एक बार शांत करो, सारी चीजें अभी करवाने वाला हूं। तो पहले तो पैसा को जानने से पहले ये पंचायती राज को समझ लो एक बार क्या होता है। देखो पंचायती राज जो है वो अपने संविधान के अंदर सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट हुआ था, यानी तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था, काफी इंपॉर्टेंट है। कब हुआ था? 1992 के अंदर हुआ था। और इस तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंदर पंचायती राज को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया था, संवैधानिक दर्जा दिया गया था यहाँ पर। और कहा गया था कि जो स्थानीय जो लोग हैं वो अपने, यानी जो गांव के जो स्थानीय जो लोग हैं, स्थानीय बॉडी बनाई जाएंगी एक तरीके से, जो गांव के जो लोग हैं वो अपना प्रबंधन खुद कर सकें। प्रबंधन का मतलब वो अपने लिए कुछ अपना, जैसे सड़कें का निर्माण हो गया, लाइट के लिए हो गया, मनरेगा के अंदर हो गया, या फिर जल के लिए हो गया, तो ये सब चीजें वो अपने लिए वहां पर कर सके। तो ये किया गया था यहाँ पे तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत पंचायती राज लाया गया था। अब क्या था कि इसके अंदर कौन होते हैं, पंचायती राज में होते हैं ग्राम सभा। ग्राम सभा में कौन होते हैं? ग्राम सभा में वो लोग शामिल होते हैं जो 18 या 18 साल की उम्र के, 18 साल से ऊपर के हो गए हैं। और पंचायत के अंदर, पंचायती राज के अंदर तीन स्तरीय, तीन स्तरीय, तीन स्तरीय जो है वो सिस्टम किया गया था। तीन स्तरीय मतलब की व्यवस्था थी। क्या था? ग्राम स्तर पर, जिला स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर। तो ये हो गया अपने सामने। अभी तक हमने क्या देखा है कि हमने देखा है तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था, कब हुआ था? 1992 के अंदर। क्या किया गया था? पंचायती राज को लागू किया गया था, संवैधानिक दर्जा दिया गया था। इसके अंदर ग्राम सभा होती है, तीन स्तरीय होती है। अब इसके बाद जो एक इंपॉर्टेंट चीज आती है कि हमारे संविधान के अंदर एक 40 आर्टिकल है, एक 40 आर्टिकल है डीपीएसपी यानी directive principle state of state of policies. इसके अंदर क्या होता है, यहाँ पर यह कहा गया है कि आर्टिकल 40 के अंदर कि पंचायत होनी चाहिए या पंचायत होंगी, ये बात बोली गई है आर्टिकल 40 के तहत। अब आर्टिकल 40 के तहत तो ये बात बोल दी कि भैया पंचायत होनी चाहिए, लेकिन पंचायत कैसे होगी, उसके नियम कैसे होंगे, ये सारी बातें जो हैं वो आर्टिकल 243 से लेके 243 ओ तक लिखी गई हैं। ये ओ है, ओ फॉर ऑल, तो ये 243 से लेके 243 ओ तक लिखी गई है यहाँ पर। अब इसके अंदर क्या था, पंचायती राज के बारे में बताया गया था कि पंचायती राज क्या होगा, कैसे काम करेगा, ये सारी चीजें यहाँ पर लिखी गई थी। अब हुआ क्या, इसी के अंदर 43, अब देखो पंचायती राज तो समझ में आया ना कि पंचायती राज के अंदर जो गांव के जो लोग हैं उनको प्रबंधन करने देना, वहां पर उनको पावर दे देना यहाँ एक तरीके से, तो पावर का डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है यहाँ पर। एक होता है ना केंद्र लेवल के ऊपर, फिर राज्य लेवल के ऊपर, फिर ग्राम लेवल के ऊपर, तो ये तीन लेवल के ऊपर जो है वो पावर बढ़ जाती है। यहाँ पर गांव में गांव के लोग कर लेते हैं, यहाँ पर इनके पास थोड़ी बहुत पावर आ जाती है। तो ये पावर का डिस्ट्रीब्यूशन है ताकि लोग जो हैं, जो गांव में रहने वाले लोग हैं, अपना काम वो खुद कर सके, किसी दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट ना रहे। तो इसलिए पंचायती राज को वहां पे लागू किया गया था। तो ये हो गया। अब यहां पर 243 से लेके 243 ओ तक, यहां पर जैसे टू, ये ओ एक अल्फाबेट हो गया, ऐसे चलाइए 243 A, 243 B, 243 C, D E F G H I J K L M N O, ऐसे चला है। तो ये जो अल्फाबेट जो मैंने बोले हैं, इसी अल्फाबेट में एक आर्टिकल आता है 243 एम, एक आर्टिकल आता है 243 एम, और इस एम में यह बात बोली गई कि ये जो पंचायती राज है ना, ये ट्राइबल क्षेत्र में लागू नहीं होगा। ट्राइबल का मतलब होता है जो जनजातीय क्षेत्र होते हैं ना, मैंने मैं अच्छा मैं फोटो लाना भूल गया, चलो कोई ना, जो जनजातीय क्षेत्र होंगे ना, उनके अंदर उनके अंदर ये पंचायती राज जो वो लागू नहीं होगा। अब एक बात तो ये बोल दी कि भैया पंचायती राज कैसे लागू नहीं होगा भाई वहां पर 243 अ, मतलब कि जो जनजातीय क्षेत्र है, जो जो ट्राइबल एरियाज हैं या फिर जो ट्राइबल लोग हैं, उनके अंदर ये पंचायती राज लागू क्यों नहीं होगा। अब उसके पीछे रीजन ये है कि देखिए जो पंचायती राज है, अ, हमारे जो गांव है, आमतौर पे जो गांव होते हैं वहां पर जो लोग हैं वो इस सिस्टम को समझ पाते हैं कि चुनाव होगा, चुनाव के बाद चुना जाएगा, यहाँ पे ग्राम सभा होंगी, ये सारी चीजें वो समझ जाते हैं, चुनाव वगैरह सही से हो जाते हैं, वो पढ़े लिखे होते हैं, उन चीजों को समझ सकते हैं वहां पे। लेकिन जो ट्राइबल जो लोग होते हैं ना, उनको ये सिस्टम समझ में नहीं आ पाता, क्योंकि यार वो जो है वो गांव मतलब कि जो आ, उनकी जो प्रचलन है या फिर कहें उनकी जो कल्चर है वो जंगलों से ज़्यादा वो कनेक्टेड है, तो उनको ये सिस्टम समझ में नहीं आता कि क्या होता है इस चीज़ के लिए पंचायती राज। तो यहाँ पर उनके लिए ये कहा गया कि फोर टू फोर्टी थ्री एम के तहत कि पंचायती राज जो है वो यहाँ पर लागू नहीं होगा ट्राइबल्स के ऊपर। अब एक चीज़ सवाल ये उठ के आती है कि सर आपने ये तो कहा कि केंद्र के ऊपर हो गया, राज्य के ऊपर हो गया, और स्थानीय जो लोग हैं उनके लिए यहाँ पर कर दिया गया, शहरों में नगर परिषद होगी, नगर निगम हो गए, लेकिन गाँवों के अंदर एक पंचायत होगी, लेकिन इन ट्राइबल एरिया, ट्राइबल जो लोग हैं इनका क्या होगा? इनको तो एक तरीके से अब इनके ऊपर शासन कौन करेगा? शासन तो राज्य करेगा या फिर केंद्र करेगा। तो ये जो चीज़ हुई यहाँ पर, इसको टैकल करने के लिए एक तो चीज़ और आती है कि हमारे देश में ट्राइबल कहेंगे किसको? भाई ट्राइबल किसको कहें, कौन होंगे ट्राइबल, ट्राइबल के अंदर आएंगे कौन? तो ये बात तो है वो article two four three forty two के भाग एक और दो के अंदर ये चीज लिखी गई है, भाग एक और दो के अंदर ये बात लिखी गई है कि ट्राइबल कौन होंगे। अब क्या हुआ, इन ट्राइबल के लिए सरकार ने 1995 के अंदर, यहां पर लिखता हूं, सरकार ने नाइनटीन नाइनटीन के 1995 के अंदर भूरिया समिति, अरे ये अटक क्यों रहा हो, अरे क्या हो गया, हाँ, भूरिया समिति का गठन किया। कब किया? 1995 के अंदर। अब इस भूरिया समिति ने कहा कि क्यों ना इस पंचायत सिस्टम को या पंचायती राज को इस ट्राइबल एरिया के लिए, ये जो स्केड्यूल एरिया है या फिर स्केड्यूल ट्राइब्स हैं, यहां पर इसको बढ़ाया जाए। यानी देखो क्या बोला, यहां पर कहा लिखा मैंने, ये देखो इन्होंने कहा, किन्होंने कहा भाई, यहां पे लिखता हूं मैं, यहां भूरिया समिति ने क्या कहा, भूरिया समिति ने कहा, कब कहा, 1995 में ये जो तैयार की गई ट्राइबल्स लोगों के लिए, तो भूरिया समिति ने कहा क्यों ना पंचायत को, क्यों ना पंचायत को बढ़ाया जाए। कहां पर बढ़ाया जाए? इन स्केड्यूल ट्राइब्स के अंदर, मतलब स्केड्यूल ट्राइबल्स के अंदर या स्केड्यूल एरिया के अंदर बढ़ाया जाए। तो ये वाली, ये वही चीज है, पंचायत एक्सटेंशन स्केड्यूल एरिया। तो इन्होंने, भूरिया समिति ने ये बात बोली थी 1995 के अंदर। अब ये जो चीज थी 1990 एक एक्ट बन गया था, जब भूरिया समिति ने बात बोली तो 1996 के अंदर ये बन के तैयार हो गया था, PESA Act बन के तैयार हो गया था। अब क्या किया गया इसके अंदर, क्या इसके अंदर कुछ अलग से प्रोविजन ला दिए गए थे या फिर कोई नई पावर ऐड कर दी गई थी कि भाई इसको PESA Act बनाया गया, यहाँ पर जो ट्राइबल एरिया के लिए, ट्राइबल जो लोग हैं उनके लिए जो चीज लाई गई, क्या हो गया इसके अंदर? देखो सिस्टम जो पंचायत का था ना, वो तो देखो वो सेम टू सेम रहा इसके अंदर, पंचायत वाला तो सिस्टम लगभग इसके अंदर सेम रहा, लेकिन इसमें पावर और ऐड कर दी गई। पावर ऐड क्या कर दी गई इसके अंदर, देखो जो हमारे जो ट्राइबल जो लोग हैं, जो वो रहते कहां पर है, अगर आप इस चीज को ध्यान दें, जो ट्राइबल जो लोग हैं वो ज्यादातर आपको फॉरेस्ट के इलाके में या फिर मिनरल, मिनरल के जहां ज्यादातर मिनरल्स होंगे वो वहां रहेंगे, क्योंकि इनको ना कुदरत से बड़ा प्यार होता है, ये अच्छे से समझ पाते हैं, तो इनके साथ कनेक्ट रहते हैं। तो आपको जो ट्राइबल जो लोग हैं वो फॉरेस्ट यानी जंगलों के या फिर जहां पर ज्यादातर खनिज पदार्थ होंगे वहां पर आपको ज्यादा मिलेंगे। अब क्या था कि जो PESA Act आया इसके अंदर, इसमें क्या कहा गया कि भाई आ, आप जो ये जो ट्राइबल जो लोग हैं, जो इनके पास अभी जो देखो सरकार जो है, गवर्नमेंट जो है, उसको अगर होता है ना विकास करना होता है तो विकास करने के लिए वो क्या करते हैं, जंगलों में जाते हैं विकास के लिए, अभी जरूरत भी पड़ती है तो वहां पर क्या होता है कि जंगलों से उनको लकड़ी भी निकालनी पड़ती है, मिनरल्स भी निकालने पड़ते हैं। तो गवर्नमेंट यहाँ पर क्या करती है, मिनरल्स निकाल लेती है जंगल में से, तो या फिर आ, जो और भी चीजें होंगी वो निकाल लेती है। लेकिन PESA Act क्या करता है, PESA Act कर ये काम किया PESA Act ने, PESA Act ने भैया जो जो ट्राइबल जो लोग हैं इनको ये पावर दे दी कि अगर आपके जंगल में से अगर कोई आ रहा है, कोई चाहे वो गवर्नमेंट आ रहा हो, चाहे वो प्राइवेट इंडिविजुअल कोई आ रहा हो, अगर वहां पर वो खनिज पदार्थ निकालने के लिए आ रहा है या फिर कोई भी चीज वो जंगल से निकालने के लिए आ रहा है, तो ये इजाजत आप लोग देंगे। कौन देंगे? ट्राइबल जो लोग हैं वो देंगे कि ठीक है आप निकाल सकते हो। यानी एक तरीके से पेसा जो एक्ट है वो पावर बढ़ा देता है ट्राइबल लोगों की, ट्राइबल जो लोग हैं उनकी पावर बढ़ा देता है। यानी इसको बड़ी सिंपल भाषा में समझाऊं कि जहां पर PESA Act नहीं है, जहां पर PESA Act नहीं है वहां तो गवर्नमेंट या वो सेंट्रल गवर्नमेंट होगी या वो स्टेट गवर्नमेंट होगी, जाकर भैया अपने खनिज पदार्थ निकाल लेगी। लेकिन जहां PESA Act है वहां पर ट्राइबल लोगों से ये अनुमति लेनी पड़ेगी, या जो ग्राम सभा है वहां पर ये अनुमति लेनी पड़ेगी कि मुझे जंगलों में से ये खनिज पदार्थ निकालना है। अगर ये हाँ करते हैं तो ठीक, नहीं करते हैं तो इनको वापस जाना पड़ेगा, कोई भी ताकत यहाँ पर वो जो खनिज पदार्थ है वो निकाल नहीं पाएगी। तो ये जो PESA Act है इतनी पावर प्रोवाइड करता है ट्राइबल लोगों को। तो ये बात कही गई छत्तीसगढ़ सरकार ने, छत्तीसगढ़ के अंदर जो ये ड्राफ्ट तैयार किया गया है कि जो वहां पर छत्तीसगढ़ के अंदर जो शेड्यूल एरिया है वहां पर ये PESA Act लगाया जाए, ये बात होगी यहां पर। अब एक तरीके से जो PESA Act है वो कितने राज्यों में लागू है, एक तो ये सवाल उठता है। PESA Act आज की डेट में छह राज्यों में लागू है। छह राज्य कौन कौन से हो गए इसके अंदर? छह राज्य हो गए राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, तेलंगाना, गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश। ये जो छह राज्य हैं यहां पर PESA Act लगता है। देखिए जो हमारे जो ट्राइबल जो लोग हैं वो उनकी ना तीन ही मांग होती है। वो कहते हैं कि हमें जल, जंगल और जमीन, बस हमें ये दे दो, इनको और कुछ नहीं चाहिए होता, क्योंकि ये इनकी अच्छे से वैल्यू समझते हैं। तो PESA Act क्या करता है, इनको इतनी पावर दे देता है कि ये इनका अच्छे से यूज कर पाते हैं। लेकिन अब PESA Act बनाया किसने? देखो PESA Act बनाया गवर्नमेंट ने। अभी देखो छह राज्य के अंदर ये लागू है, छह राज्यों के अंदर ये लागू है, लेकिन हमारे और भी जो राज्य हैं जैसे मध्य प्रदेश हो गया, झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, वहां पर ये लागू नहीं है। क्या वहां पर क्या ट्राइबल एरिया नहीं, ट्राइबल लोग नहीं है? बिल्कुल है, वहां पर जनजातीय लोग रहते हैं वहां पे, तो वहां पर क्यों नहीं है ये? देखो सरकार जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने PESA Act बना दिया और ये जिम्मेदारी छोड़ दी राज्यों के ऊपर कि आप चाहें तो लगा लीजिए अपने राज्य के अंदर की PESA Act, अगर आप ना चाहें तो ना लगाओ। अब मुझे एक बात बताओ कि कोई राज्य चाहेगा कि PESA Act वो लगाए और ट्राइबल लोगों को पावर दे दे, उनके पास क्या बचेगा फिर? समझो इस चीज को, अगर PESA Act लगता है तो ट्राइबल लोगों के पास पावर चली जाती है कि भैया ये जो है अपनी इच्छा से लोगों को यहाँ से या फिर कोई सरकार को यहाँ से खनिज पदार्थ निकालने देंगे, वरना तो ये मना कर देंगे तो कुछ नहीं कर पाएंगे यहाँ पे। ये तो PESA Act ने इनको पावर दे दी यहाँ पर। तो कोई राज्य है क्या इतनी पावर देगा अपने, मतलब कि हर कोई यही चाहेगा ना ज्यादा पावर उनके पास रहे, ज्यादा कंट्रोल उनके पास रहे, तो वो ट्राइबल लोगों को इतनी पावर क्यों देंगे? तो इस करके छह राज्यों के अंदर ही ये PESA Act चल रहा है, बाकी राज्यों के अंदर चल नहीं रहा। अब बात करते हैं कि अब ऐसा क्या हुआ यहां पर, अब ऐसा क्या हुआ छत्तीसगढ़ में कि भाई ये जो है PESA Act यहां पर लगने आ रहा है, पहले क्यों नहीं लगा? भैया ये है पॉलिटिक्स, यहां पर आता है मसाला। अब देखो जितनी चीज मैंने बतानी थी वो बता दी, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें कि कहां कहां लगा हुआ है, क्या होता है PESA Act, कौन से आर्टिकल के तहत आया था, कब लगाए थे हमने, ये सारी चीजें आती हैं यहां पर मैंने बता दी आप लोगों को। अब क्या है छत्तीसगढ़ के अंदर ये क्यों लग रहा है, इसके पीछे रीजन ये है कि मैंने जैसे कहा स्टार्टिंग में जो वहां के जो मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल और जो वहां के जो पंचायती राज मंत्री हैं सिंहदेव, इन दोनों के बीच में चल रही है लड़ाई। लड़ाई ये कि भैया मैं सीएम बनूंगा, मैं सीएम बनूंगा, मुख्यमंत्री बनने की होड़ लगी हुई है। तो अब क्या हुआ, मुख्यमंत्री तो बन गए भूपेश बघेल। अब यहाँ पर जो पंचायती राज मंत्री हैं उन्होंने क्या किया कि भैया ठीक है चलो हमारे पास जितनी पावर हमारे अंडर आती है हम उसका यूज कर लेते हैं, और उन्होंने अपनी पावर का यूज करते हुए PESA Act एक बड़ा पासा फेंक दिया इन्होंने, यानी PESA Act फेंक दिया कि लो भैया आपकी पावर हम गायब, हम कम करते हैं, यानी PESA Act सीधा सीधा आएगा तो ऑब्वियसली मुख्यमंत्री की तो पावर कम कर देगा। अब इतनी चीज इसके अंडर मतलब कि मुख्यमंत्री के से एरिया से बाहर निकल जाएगी और ये ट्राइबल एरिया के पास चली जाएगी। अब सवाल उठता है कि सर क्या लोगों को फायदा होगा नहीं होगा? अरे भैया बेशक फायदा है, आप सोच कर देखो लोगों को तो पावर मिलने वाली है वहां पर ट्राइबल लोगों को। तो ये जो चीज है यहाँ पर एक पॉलिटिक्स है इसके पीछे। अभी चला है, ड्राफ्ट बना हुआ है, आने वाले टाइम में हम बात करेंगे कि भैया क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर इस चैनल के ऊपर मिल जाएंगी। अरे मैंने नहीं लगाया क्या, देखो Self Study, Self Study जो आप पढ़ी रहे हो उसके ऊपर, तो यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएंगी आ, सारी अपडेट कि भैया हुआ कि नहीं हुआ। और इस वीडियो से रिलेटेड आपको पीडीएफ चाहिए तो क्या करना होगा, टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया है, जाकर ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहां पर पीडीएफ मिल जाएगी। और फेसबुक ग्रुप, फेसबुक पेज का भी ग्रुप आप, लिंक आपको मिला है। और अगर ये वीडियो पसंद आई है, आपको ये चीज़ें समझ में आई हैं कि भैया PESA Act क्या है, पंचायती राज क्या है, तो ये करंट इशू था, इसके तहत हमने थोड़ा बहुत पॉलिटी की चीज़ें कवर कर ली, आर्टिकल 40, आर्टिकल 43 से लेके फोर्टी ओ, 43 ओ तक, या फिर हम बात करें कि 1995 में भूरिया समिति, 1996 में ये एक्ट बनना, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट हुआ 1992 के अंदर ही हुआ था ये। तो ये सारी चीज़ें हमने कर ली। ग्राम सभा किसको कहते हैं, पंचायती राज सिस्टम क्या होता है, अब इतनी चीज़ें हमने कर ली, ये तो एक तरीके की नॉलेज चीज़ थी यहाँ पर। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आई है। समझ में आई है तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर कर सकते हैं भैया, वीडियो को भी कर सकते हो और चैनल को भी कर सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.